UP में दो रैलियों में चुनावी हुंकार भरने के बाद पीएम देहरादून पहुंचेंगे, तो वहीं प्रधानमंत्री की रैली को लेकर न सिर्फ बीजेपी नेताओं ने तैयारियां पूरी कर ली हैं, बल्कि प्रोटोकॉल के तहत शासन प्रशासन के साथ ही स्वास्थ्य महकमा भी अलर्ट हो गए हैं। राजकीय दून मेडिकल कॉलेज अस्पताल में भी जरूरत पड़ने पर सेफ हाउस तैयार कर लिया गया है। इस सेफ हाउस में उपचार संबंधी कई आधुनिक तकनीक वाली मशीन भी उपलब्ध रहेंगी, ताकि वी वी I P को जरूरत पड़ने पर स्वास्थ्य सेवाएं उपलब्ध कराई जा सके। मेडिकल सेफ हाउस के प्रभारी डॉक्टर के सी पंत ने बताया कि प्रोटोकॉल के तहत ही सेफ हाउस तैयार किया गया है। तो आपको बता दें, आज देहरादून जाएंगे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी। इससे पहले भी आ, कई चुनावी रैलियों को संबोधित कर चुके हैं, जनसभाओं को संबोधित कर चुके हैं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और आज देहरादून जाएंगे। और साथ ही साथ जिस तरीके से देखा जा रहा है, तमाम तैयारियां तेज कर ली गई हैं, सुरक्षा के लिहाज से पुख्ता इंतजाम कर दिए गए हैं और साथ ही साथ चप्पे चप्पे पर भारी पुलिस बल भी तैनात है। आपको बता दें कि प्रशासन ने भी पूरी तैयारी कर ली है। न सिर्फ बीजेपी कार्यकर्ता प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के इस दौरे को लेकर उत्साहित है, बल्कि वहां की जो प्रशासन है उन्होंने भी पूरी तैयारियां तेज कर ली है। आज UP में भी PM modi कहा जा रहा है कि सभा को संबोधित कर सकते हैं। और सोनू सिंह हमारे संवाददाता देहरादून से सीधे जुड़ गए हैं ज्यादा जानकारी के साथ। सोनू, आज देहरादून जाएंगे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, तैयारियां कैसी की गई हैं?
देखिए अंशिका, सभी तैयारियां पूरी कर ली गई हैं। न सिर्फ शासन प्रशासन बल्कि बीजेपी के नेताओं को भी अलग अलग जिम्मेदारी सौंपी गई है। आ, मंडल की जो जहां पर रैली आयोजित हो रही है वहां पर जो टेंट लगा हुआ है उस टेंट की देखरेख कौन करेगा, ग्रीन हाउस जो बनाया गया उसकी देखरेख कौन करेगा, अलग अलग पार्टी नेताओं को जिम्मेदारी सौंपी गई है ताकि जो व्यवस्थाएं हैं वो बिल्कुल व्यवस्थित तरीके से सुनिश्चित कर ली जाए। और जो इस रैली के देखरेख, इसकी व्यवस्थाओं का जायजा लेने के लिए बीते रोज शाम को मुख्यमंत्री स्वयं त्रिवेंद्र सिंह रावत परेड ग्राउंड पहुंचे थे और उन्होंने भी देखा था। संगठन के तमाम पदाधिकारी लगे हुए हैं। करीबन तीन बजकर चालीस मिनट पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का देहरादून के परेड ग्राउंड में पहुंचने का कार्यक्रम है और चार बजकर पच्चीस मिनट पर वो जनसभा को संबोधित करने के बाद यहां से वापसी दिल्ली के लिए रवाना हो जाएंगे। जिस तरह से सैन्य बाहुल्य प्रदेश है तो सैनिकों से संबंधित प्रधानमंत्री यहां पर चर्चा कर सकते हैं, अपने संबोधन में सैनिकों से संबंधित बातचीत करेंगे। ये देखना होगा कि भी हाल ही में कुमाऊं में जो प्रधानमंत्री ने रुद्रपुर में जनसभा को संबोधित किया था तो क्षेत्रीय बोली यानी जो कुमाऊनी बोली है उससे उन्होंने अपनी जनसभा की शुरुआत करी थी। तो आज क्या नयापन उनके इस जनसभा में होने वाला है, किस चीज पे वो फोकस करने वाले हैं, क्योंकि प्रधानमंत्री को आज की जनसभा में बोलने के लिए तमाम मुद्दे उनके पास हैं।
जी
ऑल वेदर रोड का मुद्दा है, सैन्य सैनिक से संबंधित उनके पास मुद्दा है और कई ऐसे यहाँ की उत्तराखंड की पा, का पानी, उत्तराखंड की जवानी से संबंधित, यहाँ की बेरोजगारी, तमाम ऐसे मुद्दे अंशिका जिन पर मुख्य प्रधानमंत्री आज फोकस कर सकते हैं।
बिल्कुल।
अब देखना होगा कि प्रधानमंत्री आखिर किन पहलुओं को टच करेंगे।
जी सोनू, जानकारी के मुताबिक एक सेफ हाउस का भी जिक्र किया गया है कि एक सेफ हाउस तैयार किया गया है, उसके बारे में क्या कुछ जानकारी और किस तरीके की सुविधा उस सेफ हाउस में दी जाएंगी?
देखिए अंशिका, जब को, कोई भी वी वी I P कहीं मूवमेंट उनका होता है तो निश्चित तौर पर उनकी सुरक्षा संबंधित जो ब्लू बुक के हिसाब से जो नॉर्म्स होते हैं, ब्लू बुक के जो नॉर्म्स होते हैं उसके तहत जो प्रोटोकॉल उनका होता है उसी के तहत तमाम जो व्यवस्थाएं उनको दुरुस्त किया जाता है, चाहे वो सुरक्षा की हो, चाहे उस क्षेत्र के को एस पी जी द्वारा अपने एक तरीके से निगरानी में लेने की बात हो या फिर उनके स्वास्थ्य संबंधित जो भी व्यवस्थाएं होती हैं उसी का एक हिस्सा है सेफ हाउस।
जी
इसमें चिकित्सकों को की टीम रहेगी, वो अलर्ट पर रहेगी। जो प्रधानमंत्री का ब्लड ग्रुप है उससे संबंधित कुछ जो डिफेंस के कर्मचारी हैं वो हमेशा अलर्ट पर रहते हैं। तो ये उसी का पार्ट है। एयरपोर्ट पर भी सेफ हाउस तैयार किया गया है और देहरादून के राजकीय दून मेडिकल जो अस्पताल है उसमें भी एक सेफ हाउस तैयार किया गया। पूरी की पूरी जो टीम है वो पूरी तरह से अलर्ट है जब तक प्रधानमंत्री यहाँ से जनसभा को संबोधित कर कर वापस नहीं होते, रवाना होते।
बिल्कुल सोनू, ये एक तरह से देखा जाए तो काफी अहम है ये जो उनका दौरा है और साथ ही साथ ये भी बताया जा रहा है कि सभा को संबोधित करेंगे, जनता के लिए किस तरीके की सुविधा रखी गई है सोनू, और सुरक्षा के लिहाज से कैसे इंतजाम किए गए हैं?
देखिए, जो देहरादून का परेड ग्राउंड है ये हार्ट ऑफ सिटी कहलाता है राजधानी का, और जितनी भी बड़ी जनसभाएं बड़े नेताओं की होती हैं वो अक्सर इसी में होती हैं।
जी
इस परेड ग्राउंड की जो कैपेसिटी है वो तकरीबन पचास हजार लोगों के बैठने की इसमें व्यवस्था हो सकती है और जो मंच सजाया गया है उस पर उसको वाटरप्रूफ टेंट लगाया गया है और ओपन शेष भाग जो है वो ओपन रहेगा जहां पर जनता जनार्दन प्रधानमंत्री को सुनने के लिए पहुंचेगी। बी जे पी के नेता दावा कर रहे हैं कि एक लाख से ज्यादा लोग इस परेड ग्राउंड में प्रधानमंत्री के भाषण को सुनने के लिए पहुंच सकते हैं। तो जो जनता है उसकी व्यवस्था की गई है, हर किसी की चेकिंग होगी, उसके बाद फिर वो इस परेड ग्राउंड में प्रवेश कर सकेंगे।
जी
दूसरा, चप्पे चप्पे पर पुलिस तैनात रहेगी। जो परेड ग्राउंड इसके चारों तरफ का जो है ट्रैफिक वो डाइवर्ट किया गया है और जो यहाँ की लोकल ट्रांसपोर्ट से संबंधित जो यूनियंस है उन्होंने भी हाफ रेट पर जनता को वहां तक पहुंचाने में बीजेपी को समर्थन देने की बात कही है। और सुरक्षा की व्यवस्था के साथ साथ जनता को परेशानी ना हो तो तीन मंच बनाए गए हैं। एक में वी वी I P होंगे, दूसरे में जो क्षेत्रीय स्तर के जो नेता हैं, प्रदेश स्तर के नेता हैं वो बैठेंगे और तीसरा जो स्पेस है उसमें जो जनता जनार्दन है वो मौजूद रहेगी। तो तमाम जो व्यवस्थाएं हैं अंशिका, उनको दुरुस्त कर लिया गया है।
जी बिल्कुल
अब इंतजार हो रहा है तो सिर्फ और सिर्फ प्रधानमंत्री के पहुंचने का।
जी बिल्कुल बिल्कुल सोनू, आपका बहुत बहुत धन्यवाद इस तमाम जानकारी के लिए। तो आपको बता दें, आज देहरादून जाएंगे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और इसके लिहाज से अगर देखा जाए तो पूरे इंतजाम तेज कर लिए गए हैं और तैयारी भी पूरी कर ली गई है।